हेलो दोस्तों, मैं हूं इमरान और आपका Learning Juction में बहुत बहुत स्वागत है। आज का वीडियो जो है वो है सऊदी अरब और Dubai में रहने वाले लोगों के लिए। अगर आप सऊदी अरब में या Dubai में आप रहते हैं तो आप ये वीडियो ज़रूर देखें अगर online Shopping करना चाहते हैं तो। हमसे बहुत बार पूछा गया था कि अगर हम सऊदी अरब में हैं या फिर Dubai में हैं तो हम कैसे online Shopping कर पाएंगे। तो सऊदी अरब या Dubai में आप अगर हैं तो online Shopping अगर आपको करना है तो ये वीडियो देखें। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप सऊदी अरब या Dubai में अगर रहते हैं तो किस तरह से online Shopping कर सकते हैं। online Shopping करने के यहाँ पर हम दो website के बारे में बात करेंगे जो बहुत ही पॉपुलर website है। एक है souq dot com और दूसरी है वादी डॉट कॉम। तो इन दो सॉफ्टवेयर के सॉरी दो website के बारे में बात करेंगे जो कि बहुत पॉपुलर online Shopping website है। तो अभी इस वीडियो में हम souq dot com को कवर करेंगे और अगले वीडियो में हम वादी डॉट कॉम को कवर करेंगे। मैं इन दोनों website से पर्सनली परचेस करता हूं, online Shopping करता हूं, तो इसीलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। ये बहुत ही ट्रस्टेड website है, आप इससे चाहें तो शॉपिंग कर सकते हैं और cash on delevery payment भी आप कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो मतलब अगर आप सऊदी में या Dubai में रहते हैं, आपके पास बैंक अकाउंट नहीं है, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते हैं, तो आप इस website के थ्रू cash on delevery भी मंगा सकते हैं और आपका जो कोरियर आएगा उसको आप कैश देकर अपना पार्सल ले सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में हम वादी को कवर करें, सॉरी souq डॉट कॉम को कवर करेंगे। अगले वीडियो में हम वादी डॉट कॉम को कवर करेंगे। चलिए देखते हैं कैसे अकाउंट क्रिएट करेंगे और आगे का स्टेप क्या है। सीखेंगे कि अगर सऊदी Dubai में कोई रहता है तो कैसे online Shopping करेगा। तो यहाँ पर हम souq dot com का बारे में जानेंगे, souq dot com से online Shopping करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें अकाउंट तो क्रिएट करना होगा ना souq dot com पे। तो उसके लिए चलिए हम अपने एक website पर souq dot com के ऑफिशियल website पर चलते हैं। इसके लिए हम क्रोम ब्राउजर का यूज कर रहा हूँ, आप कोई भी ब्राउजर का यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद से आप टाइप करना होगा S O U Q souq, उसके बाद डॉट कॉम और इंटर प्रेस करना होगा। ये जो souq dot com का जो website है ये Dubai के लिए अलग है और सऊदी के लिए अलग है। तो इंग्लिश में कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं कि जैसे ही souq dot com आप टाइप करेंगे ये बाय डिफ़ॉल्ट Dubai का website में चला जाएगा। आप यहाँ पर अगर नोटिस कर पा रहे होंगे तो आप नोटिस करें कि uae लिख के आ रहा है। यहाँ पर आप देखें U A E dot souq dot com आ रहा है और यहाँ पर ए ई ई एन लिख रहा है, मतलब इंग्लिश का ये website इंग्लिश में है तो इसलिए आ रहा है। अगर अरबी होगा तो यहाँ पर ए आर लिख के आएगा। तो uae का website है, मतलब यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। तो अगर आपको सऊदी का website खोलना होगा तो सऊदी के लिए, ये Dubai के लिए है। अगर आप Dubai से हैं तो आप इस website पर आएंगे और आने के बाद आप यहाँ पर अकाउंट क्रिएट करेंगे। लेकिन अगर आप saudi में हैं तो आपको यहाँ पर uae के जगह पर आपको saudi लिखना होगा, S A U D I. उसके बाद फिर इंटर प्रेस करेंगे तो ये जैसे ही आप saudi लिखेंगे तो ये जो website है वो saudi का website. kaise पता चलेगा कि ये saudi का website है और वो Dubai का website है? इसको जानने के लिए आप नीचे अगर करते हैं तो आप यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो भी अमाउंट का फॉर्मेट लिखा हुआ है वो AED लिखा हुआ है, मतलब ये दरहम में है, अरब एमिरेट दरहम यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। अगर saudi होता तो SAR लिखता, ठीक है। तो अभी ये Dubai का साइट है। अगर आपको saudi में जाना है, saudi के website पे, तो आपको यहाँ पर टाइप करना होगा saudi.souq.com। अब इंटर प्रेस करता हूँ मैं, फिर आप देखें क्या होता है। अभी आप देख सकते हैं कि मैंने saudi.souq.com खोला, uae का साइट मैंने नहीं खोला। तो आप नीचे करें और यहाँ पर आप अमाउंट में आप देख सकते हैं कि 799 SAR लिखा है, मतलब Saudi Arabia रियाल लिखा हुआ है। पहले दरहम में था, अभी रियाल में हो गया। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप saudi से हैं तो आपको saudi.souq.com खोलना होगा, और अगर आप Dubai से हैं, सॉरी, अगर आप Dubai से हैं तो Dubai के लिए आपको uae उसके बाद souq.com खोलना होगा। तो आप जहां पर हैं उसके हिसाब से अपना website खोलेंगे और फिर उसमें आपको साइनिंग मतलब अकाउंट क्रिएट करना होगा। देखिए यहाँ पर आप नोटिस करें तो AED लिखा हुआ है और उसके बाद से आप यहाँ पर नोटिस करें तो SAR लिखा हुआ है। तो आप जहां से हैं वहां का website खोलेंगे, ये नहीं कि आप Dubai में हैं और saudi का website खोल के फिर साइनिंग कर लेंगे तो फिर आप परचेज कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे। इसलिए आप जहां से हैं वहीं का साइट खोल के उसमें परचेज करेंगे। तो चलिए, आप जो साइनिंग करने का मतलब अकाउंट क्रिएट करने का जो सिस्टम है वो दोनों में सेम है। तो आप जिसमें भी एक में अगर मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ तो दूसरे में भी आप सेम उसी तरीके से कर पाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ saudi के website पर आता हूँ और आने के बाद से हम यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करते हैं। सेम आप Dubai के website पर आने के बाद से वैसी लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो ये saudi का website आ गया। ये saudi और Dubai दोनों पे आप क्लिक करेंगे तो ये आपको लेकर आएगा यहीं पे जहां पर अभी लेकर आया है आपको ये अकाउंट क्रिएट मतलब साइनिंग का ऑप्शन पे। और ये देखिए मैं यहाँ पर भी ये Dubai के साइट पर मैं क्लिक करता हूँ, फिर क्या होता है देखिए। फिर आप यहाँ पर अगर नोटिस करें तो आप एड्रेस बार में देखें ssl.souq.com है, और अगर हम saudi में आते हैं तो यहाँ भी सेम है, ठीक है। तो कहीं भी आप क्लिक करेंगे तो यहीं पर लेकर आएगा, लेकिन आपको saudi के लिए saudi के website पर आना होगा और Dubai के लिए Dubai का website पर आना पड़ेगा। और बाकी भी कंट्री में ये काम करता है, आप नीचे देख सकते हैं कि uae, इजिप्ट मतलब मिस्र, saudi, कुवैत में भी ये काम करता है। तो यहाँ पर आने के बाद से आपको साइन अप पर क्लिक करना होगा, और अगर Dubai में है तो Dubai में भी आने के बाद से आपको साइन अप पर क्लिक करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर Saudi से मैं साइन इन कर रहा हूँ, मतलब अकाउंट क्रिएट कर रहा हूँ। लेकिन अगर आप Dubai हैं तो मैं बार बार आपको इसलिए बता रहा हूँ कि अगर आप Saudi के website पर आने के बाद Saudi के website में अगर आप अकाउंट क्रिएट कर लेते हैं तो आप फिर Dubai के, Dubai में रहते हुए आप Saudi के website से परचेस नहीं कर पाएंगे, फिर आपको बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा। इसीलिए आप जहाँ पे हैं वहीं के website पर क्लिक करके आप यहाँ साइन इन में आएंगे। हालांकि दोनों साइन इन का और अकाउंट क्रिएट करने का ऑप्शन सेम है ये पेज, लेकिन बहुत ही डिफरेंट है। अगर आप Saudi में हैं तो Saudi के ही website पर आकर आप अकाउंट क्रिएट करें, Dubai में हैं तो Dubai के ही website पर आकर आप अकाउंट क्रिएट करें। तो चलिए अभी हम Saudi में हैं तो यहाँ पर आने के बाद से अकाउंट क्रिएट करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम टाइप कर लेते हैं। तो अभी देख सकते हैं कि हम Saudi अरब के website पर, मतलब कि souq डॉट कॉम के Saudi अरब वाले website पर हम आ चुके हैं। कैसे पता चलेगा, देखिए यहाँ पर सब में एस आर लिख के आ रहा है, ठीक है। आने के बाद आपको यहाँ से अब क्या परचेज करना है वो आपको सर्च करना होगा, सर्च करके परचेज कर लेना होगा। यहाँ पर क्लिक करके आपको सर्च करना होगा या फिर आप यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ से कैटेगरीज वाइज आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। हेडफोन सर्च करने के बाद से आप देख सकते हैं कि बहुत सारा हेडफोन यहाँ पर शो कर रहा है। आपको जो भी परचेज करना है आप उसे परचेज करेंगे। तो चलिए हम यहाँ से हेडफोन, हेडफोन एंड हेडसेट पर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद से आप देख सकते हैं कि ये जो हेडफोन है ये ब्लूडियो का टी टू एस है, ब्लूटूथ स्टूडियो हेडफोन है। इस पर हम क्लिक करते हैं और वन थर्टी नाइन रियाल का है, तो इसे हम परचेज करते हैं। ऐड टू कार्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद से हम इसे प्रोसीड टू चेकआउट पर क्लिक करते हैं। उसके बाद प्रोसीड टू चेकआउट पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि ये वन थर्टी नाइन रियाल है और इसमें शिपिंग चार्ज अट्ठारह रियाल है, मतलब टोटल वन फिफ्टी सेवन रियाल आपको पे करने पड़ेंगे। उसके बाद से आपको ये three to seven business day में आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। ये स्टैंडर्ड डोमेस्टिक शिपिंग सर्विस है, मतलब ये Saudi से ही आपको मिल जाएंगे। तो चलिए अब कंटिन्यू पर हम क्लिक करते हैं और देखते हैं आगे का प्रोसीड क्या है। आप देख सकते हैं वन फिफ्टी सेवन, आप इसको नोटिस करें अठारह इसमें लगा हुआ है आपका शिपिंग चार्ज और एक सौ संतावन रियाल आपको पे करने होंगे। लेकिन अगर जैसे ही हम यहाँ पर आप देखें कि cash on delevery का यहाँ पर एक पेमेंट मेथड है, लेकिन जब मैं cash on delevery पर क्लिक करूँगा तो आपको प्लस सेवेंटीन रियाल ज़्यादा देने होंगे। आप देख सकते हैं कि वन सेवेंटी फोर रियाल हो गया। टोटल प्राइस था वन थर्टी नाइन, एडिशनल जो था ये सेवेंटीन डॉलर आपको कैश पेमेंट के लिए आपको देना पड़ रहा है और शिपिंग चार्ज के लिए अट्ठारह रियाल देना पड़ रहा है।
तो आप अगर ऑनलाइन पेमेंट करते हैं जैसे कि कार्ड से या फिर अगर किसी भी दूसरे थ्रू paypal से भी, तो आपको पेमेंट, आपको ये जो 17 रियाल ज़्यादा देने पड़ रहे हैं वो नहीं देने पड़ेंगे। ये सिर्फ cash on delevery के लिए है। तो हो सकता है कि आपको ये कॉस्टली लगे, लेकिन मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि जो प्रोडक्ट आप नहीं खरीद पा रहे हैं बाहर से, तो वो आप अगर ऑनलाइन अवेलेबल है तो आप थोड़े ज़्यादा पैसे देकर, थोड़े ज़्यादा रियाल देकर खरीद सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास इनमें से कोई भी ऑप्शन है, ये सदाद कार्ड या मतलब paypal अकाउंट आपके पास है, या फिर अगर कार्ड है आपके पास, तो आप इजीली ये जो 17 लग रहा है आपको 17 रियाल, इसे आप सेव कर सकते हैं। तो बस अब यहाँ पर आने के बाद से आपको cash on delevery पर सेलेक्ट करना होगा और प्लेस ऑर्डर पर क्लिक कर देना होगा। मैं प्लेस ऑर्डर नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को नहीं चाहिए अभी ये हेडफोन। तो आप यहाँ पर प्लेस ऑर्डर पर क्लिक करेंगे और ये ऑर्डर प्लेस हो जाएगा और आपके एड्रेस पे ये 3 टू 7 बिजनेस डे में ये आ जाएगा। बहुत ईजी। और जब भी आपका ये कोरियर वाले लड़के ये लेकर आएंगे तो आपको इस नंबर पर ज़रूर कॉल करेंगे कि सर आप कहाँ पे हैं और कितना बजे आप अवेलेबल रहेंगे इस एड्रेस पे। तो इस तरह से आप परचेज कर सकते हैं ऑनलाइन। तो आप, आप ऑनलाइन परचेज करें, लेकिन आप इसका ख्याल रखें कि आपको अगर ज़्यादा प्राइस लग रहा है तो आप इसे परचेज ना करें। इसमें कभी-कभी आता है मतलब फ्री में delivery charge, shipping charge zero होता है, और ये लेकिन आपका देख लें कि cash on delevery hundred percent seventeen लगेगा ही लगेगा, भले ये शिपिंग चार्ज जीरो हो जाएगा, कभी-कभी ऑफर में आता है तो। तो online Shopping करें और कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो कमेंट में हमें बताएं। अगला वीडियो आप जरूर देखें क्योंकि अगले वीडियो में हम वादी डॉट कॉम जो शॉपिंग साइट है, पॉपुलर और ट्रस्टेड website है, हम उसके बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में आपने souq डॉट कॉम के बारे में जान चुके होंगे कि किस तरह आप online Shopping कर सकते हैं अगर आप Saudi अरब में रहते हैं तो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे और अगर हेल्पफुल लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जो saudi और Dubai में रहते हैं, उनको भी अगर online Shopping करना है तो ईजिली वो भी online Shopping कर सकते हैं। और प्लीज़ अगर सब्सक्राइब आप नहीं किए हैं अब तक, उम्मीद है सब्सक्राइब तो किए ही होंगे, अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।